जैशी गनेजी मैं हूँ आश्टर संद्या सक्सान स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल मालक्षी जी उतिश अध्यात्मी संसान में और आज आप सबको एक बहुत अच्छी चीज बहताने जा रही हूँ जैसे आप जानते हैं शिश्य पुरान काम पा पारवती खंड उसके पहले अध्या की तक जा रहे हैं जैसे कि आप जानते हैं कि भगवानशी गडपती का हमेशा में ध्यान करती हूँ और उनी के आशिश से मुझे प्रणना मिली है कि मैं आप को शिप्रण सुनाओं तो मेरे दो खंड पूरे हो चेकी आज मैं तीसे खं मानते हैं दीदी मानते हैं उन सब पे किरपा कीजे और उन सबी की मनोग कामनों को पूरा कीजे तो भगवान श्रीकरवती मराज भगवान शेंदेव भगवान शिप्जी मराज भगवान कारती के मा लक्ष्मी मा पारवती और समझ देवी देवतों का ध्यान करते वे मा काल पहले वाले पार्ट में जाना था कि एक वेशन नाम का विक्ति था जिसने कई सारे जरम लिये और उसने भगवान शिप की बहुत तपस्था की उसके वदर से कुबेर नाम से भगवान ने स्थान दिया और उसे अपना सखा बनाया और उसे सभी तरह के जो भी धन दौलत थे उसका माली भी बनाया तो भगवान शिप जी महराजे कुबेर को वर्दान दे कर जब अपने लोग को वापस गए तो विचार करने लगे कि मनुश्य की भुलाकिल हम क्या कर सकते हैं जिसे मनुश्य का उत्तव बने अधर उन्होंने निर्णे क्या कि वो जो है कुबेर के पास उनके मत्र बनके रहेंगे और उन्होंने ये भी सोचा कि मैं अब धर्टी पर ही निवास करूँगा जिसे कहते हैं कलाश पर निवास करते हैं पिर उन्होंने कहा कि मैं किस रूप में वाम निवाश करूँगा क्योंकि मेरा ब्रह्मे शरी को त्याक कर किसी अन्य निवाश मतलब उन्होंने कहा कि यदि मैं कुबेर जो है भगवान शिप के दोस्त बन गए थे उन्होंने कहा कि मुझे धर्दी रही मतलब अवतार लेके रहना चाहिए लेकिन सोचने लगे कि अगर मैं यहाँ पर मतलब अपनी शरी को छोड़ कर मनुश्य के रूप में अगर अवतार लूँगा और वो है कुबिर एक दिवता हो गए तो शायद वहाँ पर तालमिल नहीं बटेगा और वहाँ पर कोई दूश्य आ सकता है अथा उन्होंने कहा कि ठीक है मैं अपने इसी नाम से और इसी बज़ान के साथ अपनी इसी शक्ति के साथ वहाँ पर जाके निवास करूँगा और उन्होंने तब माता पारवती के साथ कोई अवतार धर्ण नहीं किया बलकि वो अपने योग और साद्धा के बलवूते पे अपने भक्तों को आनंदित करते वे अपनी पत्नी अपनी भारिया के साथ यानि माता पारवती के साथ आए कहां पे केलाश में और उनोंने डमरू बजाना शूर किया और डमरू बजाते वे तीनों लोग में जंकार हूटे और समस्त तीर लोग वासी जो है वो खुश हाल होने लगे जुमने लगे भगवान विश्यू करून पे और जो ब्रह्मा जी हंस्त पे और समकादिक मुनी देपता सभी धर्म सरपगन सभी जो है भगवान शीप की तरफ चल पड़े और सदाशीव जो हर समय नशे मिधू तरहते थे उसी समय उन सब की तर्प सभी और चल पड़े और सदाशीव ने डमरू बजाया और सभी को दर्शन देने शू कर दिये 33 कोटी तेवी देवता जो थे देवराज इंदर थे ग्यारा रुदर थे पारा सूरे आठो विष्व तेरा देव साइटाइस रक्षत्र बारा बक्ती चौसट योगनिया उन्चास पवन दसो दिकपाल विद्यधर यक्षि गंदर किनर अपसरा रिदी सिद्धी बूत पिशा राज बसू की तक्ष सर्बनाग राज शेष जकमाता गायतरी गरुण पारवत सातो समंदर छे रुदू काल यम यग नदिया नंदर बनवासी इत्यधी भी सभी भगवान के दर्शन केलने के लिए चड़ पड़े और तब नारज जी ने एक ऐसी सेना को देखा जिसे कहते हैं सुनो कन नामगण के साथ एक करोड सेना, केके नामगण के साथ दस करोड सेना, विकरत नामगण के साथ आठ करोड सेना, प्रियांतरक नामग प्यातरक के साथ नो करोड, विकडन के साथ नो करोड, जालाक के साथ बारा करोड, दुन्दवी के साथ 14 करोड, कुंदक के स सहस्त्य सैन नाय कंपन आठ करोड़ सैना के साथ, विश्टंप भीज आठ करोड़ सैना के साथ, इनके अतरित सनकाधिक गनपती दर-दस करोड़ की सैना के साथ चल पड़े हैं। दंदिगाण 12 करोड़ों को साथ महा काल 100 करोड़ के साथ चल पड़े。 धिनिंग, पुंग, पूर्ण, भद्र, नीम, और के साथ 9 करोड़ चितरक के साथ 7 करोड़ विदे से परम्यूग के साथ असंकि सैना के साथ चल पड़े और सभी शिवगणों के में ताल केतू, श्रीनेत, पंच दूद, भयानक, लंकेश, समर और भ्रंगी त्यादी के साथ एक एक हजार भूतों के साथ चल पड़े और दस करोड़ भूत और भी आ गए, ललकांत द्यत्य दीव और असान देवतों के परम्परी एक ही रूप में वाले 64,000 थी अब यह देखें कि इसमें ये भाव बताया है कि पूरा विश्व में जो भी प्राणी है, वो सभी जो है भगवान शिव के दर्शन करने के लिए चल पड़े जब उन्हें पदा चला कि भगवान आ रहे है धर्ती पे और उसके बाद लगाट पे चंदमाश सिर पे जटा विराजबान धारी गौरवनवाले नेत्रसरम सवग भसम सहलपेटे भगवान शिव त्रिपुन लगाए वे जिनके शरी से करोडों का परकाश निकल रहा था, वो भगवान शिव का दर्शन करने के लिए समस्त दिशाओं से देवी देपता और समस्त प्राणी आने लगे और जब भगवान जो है अलकापुरी के परांस पहुंचे तो वहाँ पे कुबेर जी ने गाजे बाजे के साथ भगवान शिव का अपने और सभी अथित्यों का सद आदर सतकार किया और उनको अपने साथ अपने लोक में ले गए अलकापुरी में जहां पर मैं दाती हूं और वहाँ पे उन्होंने भोजन त्यादी का प्रवंद कराया सभी के लिए जितने भी लोग आये थे सभी के लिए इस तरह से ये परतमिस्तान पूरा होता है इस सब पे और मुझ पे किरपा करें मेरे चैनल पे मेरे परिवार पे किरपा करें आप सभी के मनों कामना पुरी हो ऐसी कामना के साथ आज के लिए इतना ही विश्राम दीजे धन्यवाद